नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रामदेव और बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel में जिसका नाम है My Healthy India. और आज की इस वीडियो में यहां पर मैं आपसे बात करूंगा patanjali के तीन पावरफुल चूर्ण के बारे में, तीनों में से बेस्ट कौन सा है और किस चीज के लिए आपको कौन सा प्रयोग करना चाहिए। आज की इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारे पास है पहला जो चूर्ण है वो है ashwagandha चूर्ण। यहाँ पर जो दूसरा चूर्ण है वो है Shatavar churna, इसके अलावा शुद्ध konch beej चूर्ण। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं ashwagandha चूर्ण के बारे में। तो देखिए, इसमें ashwagandha की जड़ का पाउडर डाला गया होता है। 100 ग्राम की इसकी पैकिंग है और इसकी जो प्राइस है वो है फिफ्टी सिक्स रुपीज। यहाँ पर हमारे पास जो दूसरा चूर्ण है उसका नाम है Shatavar churna, या फिर आप उसे Shatavari के नाम से भी जानते होंगे। तो Shatavari की जड़ इसमें डाली गई है जो कि 100 ग्राम की आती है और इसकी जो प्राइस है वो है 160। यहाँ पर हमारे पास जो तीसरा चूर्ण है वो है शुद्ध konch beej चूर्ण। जैसे कि इसका नाम है कोंच के बीज का चूर्ण, तो कोंच के जो बीज होते हैं उसका पाउडर इसमें डाला गया होता है, तो वो भी 100 ग्राम की पैकिंग में आता है और 42 रुपीज इसकी प्राइस है। देखिए दोस्तों, अब यहाँ पर बात करते हैं कि इन तीनों में से बेस्ट कौन सा है और कब आपको कौन सा लेना चाहिए। लेकिन दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले यहाँ पर आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका जो एक लाइक है हमें मोटिवेट करता है इसी तरह के वीडियोस बनाने के लिए। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं ashwagandha चूर्ण के बारे में। तो आप सभी लोग जानते होंगे कि ashwagandha को आयुर्वेद में उस्ताद जड़ी बूटी के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर इंडिकेशन दिए गए हैं कि useful in stress, fatigue and general debility. लेकिन ashwagandha के और भी बहुत सारे फायदे होते हैं, जैसे कि ये वजन बढ़ाने में मदद करती है, कमजोरी दूर करे, थकान दूर करे, मांसपेशियों को मजबूत भी बनाए। तो अगर आप पुरुष हैं या फिर यंग हैं तब भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। वजन बढ़ाना चाहते हैं तब आप ये ashwagandha ले सकते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं कि ये जो Shatavar churna है वो किन लोगों को लेना चाहिए। तो देखिए, Shatavari जो है वो आयुर्वेद में स्त्री रोगों के लिए प्रमुखता दी गई है। यहाँ पर इसके जो इंडिकेशन दिए गए हैं वो ये हैं कि जनरल डेबिलिटी और वीकनेस में उपयोग होती है। लेकिन Shatavari जो है वो स्त्रियों में वजन बढ़ाती है, स्त्रियों में ईस्ट्रोजन हार्मोन जैसा असर दिखाती है, ये प्रेगनेंसी में गर्भस्थ शिशु को ताकत भी देती है और मां का दूध भी बढ़ाती है। तो अगर आप लेडीज हैं, वजन बढ़ाना चाहती हैं या फिर प्रेगनेंसी में हैं, तब आप ये Shatavar churna ले सकते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं शुद्ध konch beej चूर्ण के बारे में।
तो ये जो शुद्ध बीज कोंच चूर्ण है वो आपको अच्छी नींद दिलाता है, यानी कि अगर आपको इंसोम्निया की प्रॉब्लम है तो उसे ये दूर करने में मदद करता है। अगर आप ऑलरेडी ओवरवेट हैं, यानी कि आपका जो वजन है वो ज़्यादा है और वजन कम करना चाहते हैं, तब आप ये शुद्ध konch beej चूर्ण ले सकते हैं। शारीरिक कमजोरी को दूर करता है, डायबिटीज नॉर्मल रखने में हेल्प करता है। इसके अलावा ये आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ाता है। तो यहाँ पर साफ तौर पर देखा जाए तो ashwagandha चूर्ण जो है वो पुरुषों को लेना चाहिए अगर वजन बढ़ाना चाहते हैं तो। Shatavar चूर्ण जो है वो स्त्रियों को लेना चाहिए, स्त्रियों के लिए बेनिफिशियल होता है। और शुद्ध konch beej चूर्ण जो है जो बड़े होते हैं, जिनको डायबिटीज है या फिर इम्यूनिटी के लिए लेना चाहते हैं या फिर वजन कम करना चाहते हैं, जिनको नींद नहीं आती है, तो उनके लिए ये शुद्ध konch beej चूर्ण होता है।